Hello everyone guys, so इस वीडियो में हम एक प्रोग्राम देखने वाले हैं। और प्रोग्राम बेसिकली क्या है, program to input two numbers and raise the power of first number up to second number. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि मुझे एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें मुझे दो नंबर्स को करना है, इनपुट कराना है। ठीक है, और मुझे करना क्या है, जो मेरा फर्स्ट नंबर है उसकी पावर मुझे क्या रेज करनी है, Second Number रेज करनी है। जैसे फॉर एग्जांपल दो नंबर मैंने ली, एक नंबर लिया मैंने टू और दूसरा नंबर लिया फाइव, तो मुझे क्या करना है, two raise to the power क्या करना है, फाइव करना है और इसकी वैल्यू को मुझे प्रिंट करना है। ठीक है, ये एग्जाम्पल मैंने बताया। तो हमें सिंपल प्रोग्राम में ये करना है। तो सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं मेन फंक्शन बनाता हूँ, इंट मेन, और कुछ वेरिएबल ले लेता हूँ। सबसे पहले तो मुझे दो वेरिएबल लेने पड़ेंगे किस चीज़ के लिए, नंबर्स के लिए। ए ले लेता हूँ, एक बी ले लेता हूँ। ठीक है, एक वेरिएबल और लेता हूँ डी, और एक और लेता हूँ एच, एच नहीं चलो P W, P O W नाम से ले लेता हूँ। ठीक है, P O W is equal to one. ये बताओ तो मैं क्यों लिया बाद में। ठीक है, सबसे पहले सी आउट स्लैश एन, मैं बोलता हूँ एंटर टू नंबर्स। ठीक है, मैंने यूजर से वैल्यू मांग रहा हूँ, मैसेज कर रहा हूँ। ठीक है, अब मैं लिखता हूँ सीन ए, देन उसके बाद क्या बी। ठीक है, दो नंबर्स यूजर से मांगे मैंने। ठीक है, अब मेरा नंबर्स मांगने का काम तो हो गया। अब मैं अब ये सोचो कि मैं क्या लॉजिक लगाऊँ कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। ठीक है, अब आता है मेन लॉजिक का काम। अगर मैं सोच के देखूँ, मैंने दो नंबर, सपोज करो मैंने एक नंबर लिया थ्री, ठीक है, और दूसरा नंबर लिया फोर। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें प्रिंट करना है three raise to the power four, four यानी कि एट्टी वन। तो इसमें होगा क्या बेसिकली, अगर जब हम फर्स्ट नंबर को, सॉरी Second Number को फर्स्ट नंबर के ऊपर पावर रेज करते हैं तो उससे होता क्या है कि जितना टाइम्स वो जो Second Number है उतने टाइम्स फर्स्ट नंबर क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। क्योंकि three raise to the power four का मतलब क्या हुआ कि फोर टाइम्स क्या हो रहा है बेसिकली थ्री अपने आप से मल्टीप्लाई हो रहा है। एग्जाम्पल में बोलूँ two raise to the power five, इसका मतलब क्या हुआ कि जो टू है, जो फर्स्ट नंबर है, वो Second Number जो है, जो हमारा फाइव है, उतने टाइम्स अपने आप से क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। तो मैं क्या करता हूँ बेसिकली, इसके लिए फॉर लूप लगाता हूँ। क्या लगाता हूँ, फॉर लूप लगाता हूँ। ठीक है, फॉर लूप में मैं लेता हूँ जो मैंने एक वेरिएबल लिया था डी, ठीक है, डी यूज़ करता हूँ। मैं लेता हूँ D is equal to one, D is less than equal to what, B and D plus plus. अब ये मैंने क्यों करा, ये मैंने इसलिए करा क्योंकि जब भी आप दो नंबर्स लोगे तो जो फर्स्ट नंबर है हमें उसको Second Number के ऊपर रेस करना है, सॉरी Second Number को हमें फर्स्ट ऊपर फर्स्ट नंबर की पावर रेस करनी है। ठीक है, तो होगा क्या उससे कि जितने टाइम्स जो हमारा Second Number है उतने टाइम्स तो फर्स्ट नंबर मल्टीप्लाई होगा अपने आप से। तो मैंने उतने टाइम्स के लिए मैंने क्या करा, बी डाला, तो इससे होगा क्या कि जो Second Number जितना जो भी होगा उतने टाइम्स ये लूप चलेगा। तो अब इसमें करूँगा क्या मैं, देखो अब मैं इसमें करता हूँ पी ओ डब्ल्यू मैंने लिया था ना एक P O W is equal to P O W into A कर देता हूँ। अब इससे होगा क्या, मैं बताता हूँ। देखो पी ओ डब्ल्यू की वैल्यू मैंने क्या है, क्या करी थी मैंने, इनिशियलाइज करी थी, वन करी थी, ठीक है। अब होगा क्या, सपोज करो जो मेरा ए है वो कितना है, वो है मेरा फाइव, ठीक है, मेरा ए है फाइव और मेरा बी है कितना थ्री, ठीक है। तो लूप कहाँ से चलेगा, D is equal to one two three, यानी कि थ्री टाइम्स लूप चलेगा। और थ्री टाइम्स लूप चलेगा तो होगा क्या, पी ओ डब्ल्यू तो है वन, तो पी ओ डब्ल्यू जब वन फर्स्ट टाइम जब लूप चलेगा तो वन इंटू फाइव क्या हो जाएगा फाइव। सेकंड टाइम जब ये पी ओ डब्ल्यू फाइव हो गया तो फिर ए तो अगेन फाइव है, तो सेकंड टाइम चलेगा तो हो जाएगा फाइव इंटू फाइव क्या ट्वेंटी फाइव, ठीक है। जब थर्ड टाइम लूप चलेगा तो क्या होगा, पी ओ डब्ल्यू हो गया ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। तो बेसिकली मैंने करा क्या, मैंने लूप चलाया Second Number के लिए कि उतने टाइम्स लूप चले और उतने टाइम्स जो First Number है वो अपने आप से मल्टीप्लाई हो जाए, यानी कि हमारा सारा काम कंप्लीट हो गया। अब मैं सिंपल सी आउट कर देता हूँ, किसको सी आउट कर देता हूँ, पी ओ डब्ल्यू, क्योंकि जो हमारा लास्ट जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो किसमें स्टोर होगा, वो स्टोर होगा पी ओ डब्ल्यू में, ठीक है। मैंने कर दिया। अब मैं करता हूँ रिटर्न ज़ीरो और मेरा ब्रेसेस ला के प्रोग्राम बंद कर देता हूँ, ठीक है। अब अब इसको रन करते हैं। मैंने रन करा, अब मैं से बोला एंटर टू नंबर्स, ठीक है, दो नंबर एंटर करते हैं। पहला नंबर सपोज करो मैंने डाला फोर, ठीक है, और Second Number सपोज करो मैंने डाला थ्री डाला, ठीक है। तो क्या आउटपुट आना चाहिए, four is to the power three, मतलब क्या हुआ कि थ्री टाइम्स फोर अपने आप से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आंसर क्या आना चाहिए, सिक्सटी फोर आना चाहिए। तो उसको एंटर करते हैं, देखो क्या आएगा, सिक्सटी फोर आ रहा है, जो कि करेक्ट है, ठीक है। अब एक बार और कर लेते हैं कोई एग्जाम्पल लेके, ठीक है। सपोज को दो नंबर डालने तो मैंने First Number डाला टेन और दूसरा नंबर डाला फाइव, तो इससे क्या होना चाहिए कि फाइव टाइम्स टेन अपने आप से मल्टीप्लाई होगा, और एक तरह से हमने क्या कर दिया, Second Number को First Number की पावर समझ के हम उसको रेस कर दिया, ठीक है। तो आंसर क्या आना चाहिए, फाइव टाइम्स जीरो आना चाहिए और एक वन आना चाहिए, है ना। तो देख सकते हैं आ गया ना वन टेंस, ठीक है, आ गया ना पूरा, फाइव टाइम्स हमारा जीरो आ गया और एक टाइम्स वन आ गया। तो इस तरह हमने क्या करा, बेसिकली हमने प्रोग्राम बना दिया कि अगर हमें दो नंबर इनपुट कराने हो और हमें First Number की पावर रेज करनी हो क्या Second Number, तो कैसे हम कर सकते हैं। तो I hope आपको ये प्रोग्राम समझ आ गया होगा।